Welcome करते हैं अपने चैनल पे। तो टेंथ क्लास की मैथमेटिक्स है, साइंस ग्रुप है और इसका हम चैप्टर नंबर जो टू है उसका जो बाकायदा आज आगाज़ कर रहे हैं। और चैप्टर नंबर टू का नेम है थ्योरी ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो इस चैप्टर में हमने सारे जो इक्वेशन डील करनी है वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होंगे और उन पर कुछ डिफरेंट टाइप के ऑपरेशन होंगे। तो बिला तख़ीर हम आते हैं जी इसके कुछ nature of roots of quadratic equation इसके ऊपर आते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट है Discriminant फार्मूला। आज इसको स्टडी करेंगे आया कि Discriminant फार्मूला है क्या। तो हमने लास्ट चैप्टर नंबर वन में तीन तरीक़ों से क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना सीखा था और उनमें से एक था क्वाड्रेटिक फार्मूला, एक फैक्टराइजेशन मेथड था, उसके बाद कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड था। लेकिन क्वेश्चन में हमने फार्मूला अप्लाई किया था और वो फार्मूला क्या था, x is equal to minus b plus minus b square minus four a c, square root के अंदर है ओवर टू ए। अब इस फार्मूले के अंदर जो x की वैल्यू है ना वो मोस्टली डिपेंड करती है कि b square minus four a c का जो आंसर है वो कितना आता है। और x roots कहते हैं इनको, या इनको आंसर भी कहा जाता है, या इनको जो सोल्यूशन है वो भी कह सकते हैं। तो डिफरेंट नाम है एक ही क्वांटिटी के, रूट सोल्यूशन। अब जो b square minus four a c है इसके बारे में मैंने बताया था कि ये है Discriminant, इसने हमें ये बताना है आया कि जो हमें आंसर मिलेंगे वो आंसर कैसे मिलेंगे, आया कि वो आंसर इक्वल होंगे, वो डिफरेंट होंगे, वो उसका आंसर मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा। इस तरीके से हम ये एक ऐसी वैल्यू होती है जो हमें क्या बताती है, which tells about the nature of roots of quadratic equation, कि आया कि जो रूट्स हम जो सोल्यूशन फाइंड आउट करते हैं वो सोल्यूशन किस टाइप के होते हैं, और हम जो क्वेश्चंस हैं वो भी सॉल्व करेंगे। अब रूट्स कैसे हो सकते हैं, roots are same, unequal, rational, irrational, imaginary या कॉम्प्लेक्स। तो डिफरेंट टाइप्स के रूट्स होते हैं। तो ये फार्मूला जब भी रूट्स की बात आए तो आपने याद रखना है। और अगर हमें b square minus four a की वैल्यू निकालनी है तो उसके लिए हम सबसे पहले जो स्टैंडर्ड फॉर्म है क्वाड्रेटिक इक्वेशन की वो बनाएंगे, और वो बनाने के बाद हम उसका कंपेयर करेंगे।
A x square plus b x plus c is equal to zero के साथ। जब हम कंपेयर करेंगे तो वहाँ से हमें जो वैल्यूज़ हैं ए बी और सी की मिलेंगी। टू पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर वन है find discriminant of following given quadratic equation. ये शार्ट क्वेश्चन पेपर में आता है। इसमें से करना क्या है, जस्ट हमने जो Discriminant है उसकी जस्ट वैल्यू फाइंड आउट करने तो मैंने पहला पार्ट लिखा हुआ है two x square plus three x minus one equal to zero. तो अगर हम देखें तो ये ऑलरेडी स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट शुदा है, सेकंड डिग्री इक्वेशन है। तो अब हमने करना क्या है, डायरेक्ट हमने इसको कंपेयर करना है with a x square plus b x plus c equal to zero के साथ। और कोफिशिएंट ऑफ जो एक्स स्क्वेयर होता है वो ए होता है, क्वेश्चन में ए टू मिलेगा, बी थ्री मिलेगा और जो सी है वो मिल जाएगा हमें माइनस वन। अब हमें पता है एज we know that के जब भी रूट्स के बारे में डिस्कशन होगी तो डायरेक्ट रूट्स निकालने के लिए हम Discriminant फार्मूला यूज़ करते हैं। Discriminant फार्मूला है b square minus four a c. अब इसके अंदर हमने क्या करना है, जो हमने ऊपर ए बी और सी की वैल्यूज़ फाइंड आउट की हैं वो इसके अंदर रिप्लेस करते हैं। Three square minus two into minus one, three का स्क्वेयर हो गया नाइन, माइनस और माइनस प्लस होता है, फोर टू ज़ार एट, एट वन ज़ार एट, तो नाइन प्लस एट ये बन जाएगा सेवनटीन और यही हमारा जो है ना आंसर होगा। जस्ट उसने इस क्वेश्चन में Discriminant की जस्ट वैल्यू पूछी हुई है, तो थर्ड पार्ट, बाकी पार्ट्स में सेम इस तरीके का third part nine x square minus thirty x plus twenty five is equal zero, तो ये भी स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट है, इसलिए ए बी सी निकाल के Discriminant वाला फार्मूला यूज़ किया, उसके अंदर वैल्यूज़ को रिप्लेस किया। अब है minus thirty square minus four into nine into twenty five. तो जब भी ऊपर इवन पावर आ जाए और नीचे माइनस लिखा हो तो वो जो पावर इवन है वो माइनस को ख़त्म करती है, मतलब माइनस माइनस प्लस हो जाता है। तो थर्टी का स्क्वायर किया तो नाइन हंड्रेड आ गया, नाइन को फो, फोर से फिर उसको ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई किया तो आंसर आ गया नाइन हंड्रेड, दोनों को सब्ट्रैक्ट किया तो रिजल्ट मिल गया ज़ीरो। तो इसके दोनों बाकी जो पार्ट्स हैं वो भी ऐसे ही हैं। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है, find the nature of roots of following given quadratic equation and result the given solution. मतलब साथ रूट्स को नेचर भी बतानी है और साथ हमने वेरीफाई करना है कि जो आंसर रूट्स के अंदर ऊपर लिखे गए हैं वो वाकई ही ऐसे ही हैं। सबसे पहले अगर रूट्स की नेचर आपने चेक करनी है तो वो डिपेंड करती है Discriminant की वैल्यू के ऊपर। तो Discriminant की डिफरेंट वैल्यू हो सकती हैं, Discriminant की वैल्यू ज़ीरो भी हो सकती है, पॉजिटिव नंबर भी हो सकती हैं, पॉजिटिव नंबर के अंदर परफेक्ट स्क्वायर भी आ सकते हैं, स्क्वायर नहीं भी हो सकता। अगर जो इसका आंसर है Discriminant का वो हमें ज़ीरो मिल रहा है हल करने के बाद, इसका मतलब ये हुआ कि जो आंसर हमें मिलेंगे, जो रूट्स हमें मिलेंगे, वो रूट्स कैसे होंगे, वो आपस में बराबर होंगे, मतलब सेम जो वैल्यूज़ हैं वो हमें मिलेंगी।
अगर Discriminant का जो आंसर है वो हमें पॉजिटिव मिले और अगर परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं है, ये दो कंडीशन आपने ध्यान से देखनी है। अगर रूट्स का आंसर पॉजिटिव मिल रहा है, पॉजिटिव मतलब ज़ीरो से बड़ा मिल रहा है, तो हमने देखना है कि आया कि जो आंसर मिला है क्या वो परफेक्ट स्क्वायर भी है कि नहीं है। अगर तो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है फिर रूट्स इरेशनल होंगे और अनईक्वल होंगे। तो अगर Discriminant की जो वैल्यू फाइंड होती है उस वैल्यू का जो आंसर है वो पॉजिटिव नंबर मिल रहा है और साथ परफेक्ट स्क्वायर भी मिल रहा है, फिर रूट्स कैसे मिलेंगे? रूट्स हमें मिलेंगे रैशनल और अनईक्वल। तो ये अभी जो मैं लिख रहा हूँ ये है अनईक्वल के लिए और इरेशनल के लिए। अगर पॉजिटिव है साथ परफेक्ट स्क्वायर भी है फिर रूट्स कैसे मिलेंगे हमें? रैशनल और अनईक्वल होंगे। तो ये आपने कुछ बातें याद रखनी है। अगर आंसर में हमें नेगेटिव मिल रहा है, मतलब माइनस फाइव है, माइनस टू है, माइनस थ्री है, कोई भी नेगेटिव नंबर मिल रहा है, तो रूट्स होंगे इमेजिनरी या कॉम्प्लेक्स रूट्स होते हैं। तो ये आपने जो चारों बातें हैं ये याद रखनी है, जहन में बिठा लेनी है। अब जो क्वेश्चन नंबर टू है उसकी तरफ चलते हैं। तो इसमें पहले उसने रूट्स की नेचर पूछी हुई है। जो पहला पार्ट है x square minus two twenty three x plus twelve one twenty equal to zero. तो यहाँ से ए बी सी की निकालेंगे वैल्यू, क्योंकि ये ऑलरेडी क्वाड्रेटिक फॉर्म में कन्वर्ट शुदा है। तो ए की वैल्यू वन, बी की माइनस ट्वेंटी थ्री और सी की वन ट्वेंटी। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन पेपर में आते हैं, इसलिए इनको बड़े ध्यान से करना पड़ेगा आप लोगों को। अब हम नेचर चेक करने के लिए पहले हम Discriminant फॉर्मूले की हेल्प लेंगे। उस फॉर्मूले की हेल्प से हम अपना जो Discriminant है, जो कि रिक्वायरमेंट है उसकी, उसको फाइंड आउट करेंगे। फार्मूला यूज़ करेंगे b square minus four a c. इस फार्मूले के अंदर जो फाइंड आउट की हुई वैल्यूज़ हैं वो वैल्यूज़ हमने रिप्लेस कर देनी है। और जब हम वैल्यूज़ को रिप्लेस करेंगे उसके बाद इसको सिंप्लीफाई करना है, कैलकुलेशन करनी है। तो माइनस ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर करेंगे तो माइनस का स्क्वायर प्लस होता है, ट्वेंटी थ्री का फिर हम स्क्वायर करेंगे तो साथ में दिखा भी रहा हूँ कि ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर हमें क्या मिलेगा, फाइव ट्वेंटी नाइन। उसके बाद माइनस फोर को वन ट्वेंटी के साथ करेंगे मल्टीप्लाई, तो जो आंसर हमें कितना मिल जाएगा, फोर एट्टी। फोर एट्टी आंसर मिला हमें। इन दोनों को हम आपस में करेंगे सब्ट्रैक्ट, तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो आंसर बनेगा वो बन जाएगा फोर्टी नाइन। तो फोर्टी नाइन अगर हम देखें तो ये पॉजिटिव नंबर भी है, साथ ये परफेक्ट स्क्वायर भी है। और जब पॉजिटिव नंबर हो और साथ परफेक्ट स्क्वायर भी हो फिर रूट्स कैसे होते हैं, रैशनल और अनइक्वल होते हैं। तो साथ ये लिखना है, इसका एक नंबर है, एज Discriminant का आंसर पॉजिटिव है एंड परफेक्ट स्क्वायर भी है, तो रूट्स फिर कैसे हुए, रैशनल और अनइक्वल।
तो सम टाइम शार्ट क्वेश्चन पूछता है कि इसकी नेचर बताओ, जस्ट इतना करके, मतलब पहले Discriminant फाइंड करना है, उसके बाद हमने इसकी नेचर बता के वहीं पे क्वेश्चन स्टॉप कर देना है, तो फिर दो नंबर मिलेंगे, अदरवाइज़ दो नंबर नहीं मिल सकते आपको। वेरिफिकेशन के लिए फिर हम क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ कर सकते हैं या फैक्टराइज भी कर सकते हैं, वो अपनी मर्ज़ी होती है। लेकिन बच्चे क्वाड्रेटिक फार्मूला को इजी समझते हैं, बच्चों को तो फैक्टराइजेशन में थोड़ा प्रॉब्लम बनता है, इसलिए इसको वेरीफाई करते हैं फैक्टर क्वाड्रेटिक फार्मूला की हेल्प से। तो माइनस ट्वेंटी थ्री उसका square plus minus b square minus four a c, इस फार्मूले के अंदर एंट्री की है ओवर टू ए, ए की वैल्यू मेरे पास वन है, तो सारी वैल्यू को हम एंटर करेंगे, उसके बाद कैलकुलेट करेंगे तो इन सारे का आंसर ऊपर निकाला हुआ है, वो फोर्टी नाइन मिला था। फोर्टी नाइन का जो स्क्वायर रूट होता है वो सेवन होता है, twenty three plus minus seven over two. अब इसके बाद ये दो केसेस हैं, एक केस में हमने प्लस के हिसाब से डील करना है, एक केस में माइनस के लिहाज से डील करना है। Twenty three plus seven thirty, thirty को टू से कट किया फिफ्टीन आ गया। ट्वेंटी थ्री माइनस सेवन इसका बन जाएगा sixteen, sixteen over two cut किया। तो आप देखें जो आंट्स हमने फाइंड आउट किए हैं वो आंट्स अनइक्वल भी हैं और साथ रेशनल भी हैं, तो ये वेरीफाई हो चुका है कि जो बात ऊपर हमने की थी वो अब वेरीफाई हो चुकी है। इसका थर्ड पार्ट है sixteen x square minus twenty four x plus nine equal zero, तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म में ऑलरेडी कन्वर्ट है। तो कंपेयरिंग करके ए बी सी की वैल्यू निकाल ली, Discriminant फार्मूला यूज़ किया, उस फार्मूले के अंदर जो वैल्यूज़ गिवन थी उन वैल्यूज़ को एंटर किया है, उसके बाद इनको सिंप्लीफाई करते हैं, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर करेंगे, उसके बाद इन तीनों वैल्यूज़ को आपस में कर देंगे हम मल्टीप्लाई, माइनस जब मल्टीप्लाई करेंगे फोर को सिक्सटीन से और साथ ही नाइन से, तो आंसर बन रहा है फाइव सेवेंटी सिक्स, मतलब कि आंसर हमें ज़ीरो मिल रहा है। मतलब जो रूट्स हैं वो कैसे मिलेंगे, इक्वल मिलेंगे, क्योंकि जो आंसर है वो ज़ीरो मिल रहा है। ये बात पहले हो चुकी थी। अब हमने साथ वेरीफाई भी करना है, वाकई ही जो आंसर हम ढूंढेंगे वो सेम आएंगे। तो फार्मूला यूज़ करना है क्वाड्रेटिक फार्मूला वेरिफिकेशन के लिए। इस फार्मूले के अंदर जो वैल्यूज़ हैं उनको एंटर करना है, तो वैल्यूज़ को एंटर करने के बाद इनको सिंप्लीफाई करना है, तो minus minus plus twenty four हो जाएगा। इस सारे को हम पीछे हल करके आए हैं तो इसका ज़ीरो आंसर मिला था, ज़ीरो का स्क्वायर रूट ज़ीरो होता है। अगर हम किसी नंबर में ज़ीरो को ऐड करें या ज़ीरो को सब्ट्रैक्ट करें तो उस नंबर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मतलब कि वो नंबर जो है वो सेम रहता है, मतलब ट्वेंटी फोर डिस्टर्ब नहीं होगा। Twenty four over thirty two as it, इनकी कटिंग करनी है, टू के टेबल में कट कर लो, थ्री के टेबल में अगर होता है कट कर लो, या फोर के टेबल में कट कर लो, जिस टेबल में कटिंग होती है वो कर लें। इसको फोर पे कर रहे हैं, four six are twenty four and four eight thirty two, फिर कट किया फोर को, थ्री पे कट किया, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फोर टू ज़ा एट। तो यही इस तरीके से हमारा।